कोरोना संक्रमन काल में जहां आम लोगों का जीना दूबर हो गया है लॉक्डॉन के पच्चात कई लोग अपने बेरोजगारी पे आ गया है पैसों की कमी है वहीं जहां घर चलना भारी है उस पर भी बिजली के बिल और इसकुल फिस को लेकर कई अंदुलन हो चुके हैं ताजा घटना करम वसई के बंगली इस्तित कारमलाइट इसकुल की है जहां अभीबावकों ने मात्र तीस परतिशत कटोधी करने का लेटर इसकुल प्रशासन को दिया है उस पर भी प्रशासन टस से मस्त नहीं हो रहा है इसी तर्श पर विद्या विकासीनी हुली फिस सही तक इसकुल ने तिस परतिशत फिस की करटोधी की है उसी तर्श पर लोग चाते हैं कि इस इसकुल में भी और अन्य इसकुल में भी कम से कम 30% में कटती हो ता कि अभी बावक school face में कोटती हो ता कि अभी बावक इसकुल dont फ इसकुल फिस बढErे ता कि इसकुल का भी काम चले और अभी बावक भी फिस बढरकर अपने बच्छों की पढ़ए जारी रखें आइए इस ताजा गटना करम में अभी बावकों का क्या कहना है इसको प्रशासंद का क्या कहना है आइए सुनते उनके जवाने अभी बाव लोग हम हमें वह लेटर में अग्नालेजमेंट दे सके हमारे पास प्रूफ रहे हां कि हम लोग ने वह लेटर स्कूल वाले को सब्मेट किया है और डे विल टेक्ट डिजिशन वेदर थर्टी परसंद और एनिपी उसके बाद हम लोग में लिए तो दिन दो घंटे लग गया मिलने को तो फिर मैं मिली उसको तो मैंने बोला प्लीस प्रिंजिबल अट लिस कुछ कम करो ने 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 आपको एक फीज भरना पड़ेंगा और एक टम फीज आपका नाम मैडम मेरा नम विवेट शर्चिप्रकाश ओके माम तो फीज भरना पड़ आपकी कंडिशन हो चाहें नहीं हो ने मुझे उसने बोला तुम पहला एक फीज भरो बाद में एक टम फीज भरो बाद में आपने देखेंगा उसका बाद ऐसा बोला था आज के तारिक में कोरोना के महामारी चलते अलग-अलग स्कूल्स ने अपनी ओर से डिसकाउंट दि अलग-अलग स्कूलों में 30 प्रतिशत दिसकाउंट दिया गया है तो हम चाहते हैं कि अपनी धूमी का एकदम मूख बधीर की तरह कर रहा है अच्छा कहीं से सुनने में इसा आया है कि स्कूल प्रशाषन ने पेरेंट्स के कुछ कॉंफिदेंशल डोकुमेंट्स में मांग की तो यह पूरी तरह गलत है अगर ऐसे मांग कर रहे हमको इसा बाहर से मालूम पड़ा पर हमको ऑफिचिल स्कूल ने नहीं बोला है घंड है क्योंकि श्कूल ने अगर ऐसा कुछ सही है तो लेटर दे universal करने का आगए उस परकार से लीगल एक्शन लेगे स्कूल के ओपर इसका आगेकि क्योंपर कित्कार के पहना देरे पत्रा एक्सप्प करने के लिए वो आना कानी कर रहे है जो गलत है मी महिंद्रपाल 22 कर मा जी जिनियर के जी ते नवी परेंतों मा जी मुलकी यहां शाड़े मदे होती आता दहाते 12 वर्ष यहां शाड़े ने प्रतेक वर्षी काहिन काई फी वाडवली आनि ती आमी भणून आमी यहां प्रयद्ण करता है आमची फक्ता आज योडेश मागनिया है कि आमच्छा आप्लिकेशन फ्क्त गया यहां आप्लीकेशन मदे फक्त एकsen मागनिया है ती पंपुर्ण शाड़े ने सारा सार बिचार करूं 20 टके फिय आमाला माप करावी पं 30 सुद्धा शाड़ा फक्त त्यांचा करतवे सुद्धा बजावत नहीं है कि फक्त आप्लिकेशन गेऊना आमाला एकनॉलेज्मेंट द्याव मंजे तुम आमी जी आर्ज के लेला है तो पौश पौर्ती मनुन आमचा बरोबर आसा भी या साथी आमचा हां हेतु है हां प्रामानी केतु ह जर शाड़े ने ठरोली कि आमी तुमाला पसलाही प्रकार्चा मदद करू शकत नहीं आर्थी के दिऊ शकत नहीं तर आमीं आमची फी जाव और दहाते बारा वर्षा प्रमाने जस्था मुकाटानी भरत आले लौए त्याज प्रमाने या वर्षी सुद्धा भरुंटा को पन आमाला काईता रिजल्ट आवाए है आज माजी सहाते साथ महिने जाली है माजा जौब लेज जाले लौए मी आमचा घराची कंडिशन खुपज वाइट आहे बिकट आहे मनुन मी आप्लिकेशन करतो है आमाला तुम्ही आजस निर्णाई द्या असाम चा मुली सहतू न प्रतिक बाप्ति मदे अडवल सग्ड नडल तरियामी तानना माननेता दिली है कारण का कि आमचा पालकान मदे सुद्धा इनिटी नाहीं आए आज परेंताची इनिटी है आता ही कोणाला बोलाल लावलता सर्व मागे सर्तात कोणी ही पुड़े योन बोलत नाहीं है इस इ अलकान नी या पद्दल हुशाही दाखवा तुमाला काही नाही तुमाला पत्ते एकज मागनी कराईची एका आमाला फीमाभवी शर्वस्व निर्णाई ही शाड़ा गेनार आणी तो आमाला मानने आसनार बस आमची एवडी च्मिननती है